Students, जो टॉपिक है हमारा वो है examples of financial statement schemes. जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट स्कीम्स हमने पढ़ा था कि ऑर्गेनाइजेशंस जो हैं वो फ्रॉड करती हैं by showing their financial statements in a very good position. वो हमने कुछ मेथड्स पढ़े थे जिसमें हमने सबसे पहले वाला मेथड पढ़ा था वो था टाइमिंग डिफरेंसेस। वो जो टाइमिंग डिफरेंसेस था उस पर जो एनरॉन है, अमेरिकन कंपनी है, जिन्होंने क्या किया था अपने तीन साल का रेवेन्यू जो था वो हर साल टेन टेन मिलियन आना था। उन्होंने एग्जाम्पल फिगर की, this is just an example, figure जो है वो एक अजम्पशन है बेसिकली। तो सपोज हम ये कहते हैं एनरॉन ने टेन टेन मिलियन का रेवेन्यू तीन साल में लेना था, तो उन्होंने अपना तीन साल का रेवेन्यू एक ही साल में बुक कर दिया था ताकि करंट ईयर उनका बहुत ज़्यादा हेल्दी शो हो। तो आ, ये एक एनरॉन ने किया था। दूसरा हम ये भी कह सकते हैं कि उन्होंने आ, साल ख़त्म होने से पहले अपनी सेल्स को जो है वो बहुत ज़्यादा शो किया लास्ट मंथ में, और जैसे इस ईयर एंड हुआ तो फिर आप क्या कहते हैं, आप सेल्स रिटर्न ऑडिट होता है, ऑडिट के बाद आप सेल्स रिटर्न करवा देते हैं। तो इसके वजह से क्या होता है कि आपका जो करंट फिस्कल ईयर होता है वो बहुत ज़्यादा अच्छी पोजीशन शो करता है। जिस पे हम लास्ट पैराग्राफ देखते हैं जिसमें लिखा हुआ है कि the CFO for a bankrupt company. First paragraph related to the Enron and second paragraph is also related to another uh, bankrupt company. In another fraud, the CFO for a bankrupt company admitted in his disposition that many sales were booked before they were actually realized. ठीक है, तो अब भी आपका दूसरा साल आया नहीं, आपने दूसरे साल सर्विसेज दी नहीं, सर्विसेज देंगे तो रेवेन्यू आएगा, तीसरे साल भी अभी आपने सर्विसेज नहीं दी फिर ही रेवेन्यू आएगा, तो आपने क्या किया, तीनों साल का रेवेन्यू एक ही साल में बुक कर दिया। सेकंड एग्जांपल है हमारे पास फिक्टिशियस रेवेन्यू कि आपकी सेल्स अक्कर ही नहीं हुई तो आपने फेक सेल्स अपनी जो है वो शो कर दी। जिसमें हम सेकंड पैराग्राफ में देखें एक इक्विटी फंडिंग कंपनी थी जो कि एक इंश्योरेंस कंपनी थी, उन्होंने क्या किया था, अपने फिक्टिशियस रेवेन्यूज जो हैं वो शो किए थे। वो किस तरह से किए थे कि उन्होंने इंश्योरेंस पॉलिसीज जो हैं वो फेक बना ली थी, फोनी, मतलब इंश्योरेंस हुई नहीं बट उन्होंने इंश्योरेंस पॉलिसीज के पूरे डॉक्यूमेंट्स बनाए और शो कर दिया कि जी हमारी बहुत ज़्यादा इंश्योरेंस सेल आउट हो गई है, हमने बहुत ज़्यादा इंश्योरेंसेस की हैं जिसकी वजह से हमारा रेवेन्यू बहुत ज़्यादा हो गया और रिसीवेबल्स भी बहुत ज़्यादा। क्योंकि जब आप इंश्योरेंस करेंगे तो आप एंट्री पास करेंगे डेबिट रिसीवेबल्स के हमने लोगों से पैसे लेने और क्रेडिट सेल्स को हमने इंश्योरेंस सेल आउट की है। तो 1973 के अंदर एक एम्प्लॉय को फारिग किया गया, एम्प्लॉय डिसग्रंटल्ड था, अनहैप्पी था, उसने फिर जाके विसल ब्लो कर दिया, उसने विसल ब्लो कर दिया और फिर ये पता लगा ये जो इंश्योरेंस कंपनी थे इसके थ्री बिलियन में से टू बिलियन के रिसीवेबल्स जो हैं, टू बिलियन डॉलर्स के रिसीवेबल्स जो हैं वो फेक हैं, वो एग्जिस्ट ही नहीं करते हैं, ना किसी से पैसे लेने हैं आपने। तो फिर आप कह सकते हैं मोर देन सेवेंटी परसेंट आपके रिसीवेबल्स जो हैं वो फोनी थे।
तो ये एग्जाम्पल थी आपकी फिक्टिशियस रेवेन्यू की। थर्ड है कंसील्ड लाइबिलिटीज। कंसील्ड लाइबिलिटीज हमने डिस्कस किया था, जब आप अपनी लाइबिलिटीज को आखिरी महीने में साल के आ, आ, जो है वो शो ही नहीं करते, लाइबिलिटीज को अगले साल ले जाते हैं, या फिर हम अपनी लाइबिलिटीज को अपनी सब्सिडरी कंपनी में फॉरवर्ड कर देते हैं। तो इसी तरह जो कंपनी थी पैरामेलिट, उन्होंने यही मेथड यूज़ किया था, वो सर्विसेज लेते थे बट अपनी लाइबिलिटीज जो है वो शो कर देते थे कि ये ट्रांसफ़र कर देते थे, शिफ्ट कर देते थे, मूव कर देते थे अपनी सब्सिडरी कंपनी में। तो ऑब्वियसली अब जो लाइबिलिटीज़ मैंने देनी थी वो लाइबिलिटीज़ मैंने अपनी सब्सिडरी कंपनी को दे दी, तो मेरी कंपनी की पोजीशन जो है वो तो बहुत स्ट्रांग नज़र आएगी ना कि मेरे पास एसेट्स तो हैं लेकिन लाइबिलिटी कोई नहीं है। वाह, मतलब एक जगह पे मेरे पास हंड्रेड रुपीज़ हैं तो मतलब अगर हंड्रेड रुपीज़ हैं तो मैंने किसी को कोई पैसे नहीं देने क्योंकि मैंने अपनी सारी लाइबिलिटीज़ अपनी सब्सिडरी को फॉरवर्ड कर दी हैं। ऑन द अदर हैंड मेरे पास तो एसेट्स हैं हंड्रेड के लेकिन लाइबिलिटीज़ फिफ्टी की है तो नेटवर्थ फिफ्टी है ऑब्वियसली। तो ऐसी कंपनीज फिर क्या करती हैं, जब जहां उनके पास सब्सिडरीज होती हैं या वो स्पेसिफिक पर्पस एंटिटीज, वो इसी पर्पस के लिए एंटिटीज बना लेती हैं, वो क्या करती हैं अपनी लाइबिलिटीज फॉरवर्ड किए जाती हैं अपनी सब्सिडरीज को, और फिर क्या होता है कि आपकी अपनी कंपनी की पोजीशन काफ़ी हैवी शो नज़र आती है। एसेट्स अगर ज़्यादा होंगे तो ऑब्वियसली फिर आपकी पोजीशन कंपनी की बेहतर नज़र आएगी। तो पैरामेलिट जो है वो इसी तरह करती थी, 1.3 बिलियन डॉलर्स की लाइबिलिटीज वो किधर फॉरवर्ड कर देती थी अपनी सब्सिडरीज को, जो, जो होती थी कैरेबियन में उनकी एग्जिस्ट करती थी सब सब्सिडरीज जो कि काफ़ी far from corporate headquarters in Italy, जो कि काफ़ी दूर थी, और जो इनकी सब्सिडरीज थी इनका ऑडिट भी नहीं होता था। तो ऑब्वियसली अपनी लाइबिलिटीज़ को ऐसी कंपनी में फॉरवर्ड कर देना जिनका ऑडिट भी नहीं होता, तो ये तो बहुत ईजी हो जाता है फिर फर्दर। नेक्स्ट है हमारे पास इम्प्रॉपर डिस्क्लोजर्स के आप गलत काम करते हैं लेकिन आप डिस्क्लोजर में, नोट्स में, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के एंड में उसको ऐसे उसकी दलाइल देते हैं, ऐसे आप उसको प्रेजेंट करते हैं कि वो गलत बात भी क्या होती है वो ठीक हो जाती है। ये सिनेरियो हुआ था एनरॉन के केस में, जब उन्होंने तीन साल का रेवेन्यू एक साल में बुक किया था, लेकिन डिस्क्लोजर में उन्होंने जो है वो इतना तरीके से उन्होंने उसको प्रेजेंट किया कि ना प्रोफेशनल्स ना ऑडिटर्स उसको उसको डिटेक्ट ही नहीं कर पाए। तो ये है आपका इम्प्रॉपर डिस्क्लोजर्स के थ्रू भी आप फ्रॉड कर सकते हैं। नेक्स्ट है आपके पास इम्प्रॉपर एसेट वैल्यूएशन, कि जब आप अपने एसेट्स को इन्फ्लेट कर देते हैं, लाइबिलिटीज को डिफ्लेट कर देते हैं, तो ऑब्वियसली आपका अल्टीमेटली गैप बढ़ता चला जाएगा, प्रॉफिट ज़्यादा शो होंगे। तो कंपनी थी world com financial statement fraud, वो क्या करती थी, जो आपके टेलीफोन जो वो लीज करती थी टेलीफोन लाइंस की, जो कि क्लियरली एक्सपेंस थे वो, लेकिन उसको एक्सपेंस नहीं शो करती थी। हम इसको देख लेते हैं।
WorldCom financial statement fraud, leases of telephone lines were clearly an expense, जो कि एक्सपेंस थे, बट उन्होंने क्या किया, वर्ल्ड कॉम सीईओ ने कन्विंस कर लिया अकाउंटेंट्स को, इंटरनली एंड फाइनेंशियल ऑडिटर्स को कि आप इसको एसेट्स ट्रीट करें। तो क्या हुआ, मिलियन ऑफ डॉलर्स के एक्सपेंसेस आपके जो प्रॉफिट को हिट करने थे वो हिट नहीं किए, और मतलब हिट भी नहीं किए, और उसके साथ साथ आपने उसको एसेट्स में शो कर दिया। मतलब एक तो अगर आप खाली शो ना करते तो वो तो एक इम्पैक्ट आना था कि प्रॉफिट हंड्रेड का था, फिफ्टी के आपके एक्सपेंस थे, तो वो आपने एक्सपेंस अगर आप सही तरीके से करते फिफ्टी प्रॉफिट आना था, लेकिन अगर आपने इसको एक्सपेंस ट्रीट नहीं किया तो हंड्रेड का प्रॉफिट है तो हंड्रेड ही रहेगा। उधर से आपने क्या किया, आपने उधर से उसको एसेट्स में ट्रीट कर दिया, मतलब डबल इम्पैक्ट, एक तो प्रॉफिट में से भी नहीं माइनस किया और दूसरा आपने उसको एसेट्स में ट्रीट कर लिया, तो डबल इम्पैक्ट, तो ऑब्वियसली आपके एसेट्स बढ़ेंगे, उधर से एक्सपेंस आपने शो नहीं किया, प्रॉफिट आपके ओवरस्टेट हो गए, तो ऑब्वियसली आपकी दोनों तरफ से जो कंपनी की पोजीशन है वो काफ़ी अच्छी शो होगी। तो ये थी एग्जाम्पल्स हमारी ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट स्कीम्स की, जो कंपनीज अपनी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को विंडो ड्रेसिंग करती हैं, अच्छा शो करती हैं ताकि लोग उनकी कंपनी में इन्वेस्ट कर सकें, वो और फिर फ्रॉडलेंट एक्टिविटी से वो पैसे खुद ले लें या किसी को दे दें, जो भी उनका रोल होता है, जो भी उनका मकसद होता है, बैंक से लोन लेना है लोन ले सके, उनका फेम हो जाएगा। तो ये सारा कुछ किया जाता है simple by financial statement schemes के थ्रू।